Hello, welcome to my YouTube channel, myself Amrit. In this video we will talk about how to do a photo manipulation using a different images. इस वीडियो में हम डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस लेंगे और उससे हम बहुत ही ब्यूटीफुल पिक्चर क्रिएट करेंगे। In this video we are take a two images, one image of a pineapple and another image of a orange slice. So हम उन दोनों पिक्चर्स को कंबाइन करेंगे और उससे हम बहुत ही ब्यूटीफुल पिक्चर क्रिएट करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको सबसे पहले अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर Photopea को ओपन कर लेना है। तो मैंने अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर Photopea को ओपन कर लिया है। तो आपको ओपन फ्रॉम अ कंप्यूटर पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको अपनी इमेजेस इसमें इंपोर्ट कर लेनी है। तो मैं इन इमेजेस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मैंने अपनी इमेज को इसमें इंपोर्ट कर लिया। तो इसके बाद आपको इसकी सिलेक्शन तैयार कर लेनी है। तो मैं लेफ़्ट साइड पैनल पर जाऊंगा और इसमें से क्विक सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट कर लूँगा। आपका जो भी फेवरेट टूल है आप उससे इसकी सिलेक्शन तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर क्विक सिलेक्शन टूल का यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं इस क्विक सिलेक्शन टूल की हेल्प से अपनी सिलेक्शन तैयार कर लेता हूँ। ये जो पार्ट्स रह गए इसे ऑल्ट की को होल्ड कर कर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो सिलेक्शन तैयार करने के बाद आपको सिंपली कंट्रोल जे दबाकर इसकी एक कॉपी क्रिएट कर लेनी है। तो उसके बाद आपको फिर से फाइल्स पर जाना है और आपको न्यू पर क्लिक करना है और आपको एक ब्लैंक इसमें टेम्पलेट क्रिएट कर लेनी है। तो मैं यहाँ पर इसकी विड्थ लूँगा 5000 और इसकी हाइट मैं ले लेता हूँ यहाँ पर 7000। तो पिक्सल्स में ले लेता हूँ 300। तो इसके बाद मैं क्रिएट पर क्लिक करूँगा और ये हमारी एक न्यू ब्लैंक टेम्पलेट ओपन हो जाएगी। तो जो हमारी pine apple वाली इमेज थी हमने कंट्रोल जे दबाकर कॉपी की थी, उसे मैं इस न्यू प्रोजेक्ट में ड्रैग आउट कर लूँगा। तो ये हमारी इमेज इसमें ड्रैग आउट हो चुकी है। तो मैं इसे यहाँ पर सेंटर में लगा देता हूँ और इसका साइज़ थोड़ा सा मैं डिक्रीज़ कर लेता हूँ। तो इसका साइज़ मैंने थोड़ा सा डिक्रीज़ कर लिया है और जो हमने इमेज इंपोर्ट की थी पहले उसे मैं डिलीट कर देता हूँ। अब हम सारा काम इस टेम्पलेट में ही करेंगे। तो इस लेयर को मैं नेम दे देता हूँ pine apple. तो इसके बाद आपको सिंपली पेन टूल को सिलेक्ट करना है और आपको इसके स्लाइसेस क्रिएट कर लेने हैं। तो मैं लेफ्ट साइड पैनल में से पेन टूल को सिलेक्ट करूँगा और इसके स्लाइसेस मैं क्रिएट कर लूँगा। तो आपको ऊपर फिल में नन कर देना है। तो इसकी मैं सिलेक्शन तैयार कर लेता हूँ।
तो मैंने पेन टूल की हेल्प से इसकी सिलेक्शन तैयार कर ली। तो इसके बाद आपको pine वाली लेयर को सिलेक्ट करना है और जो आपने पेन टूल की हेल्प से सिलेक्शन तैयार की थी तो आपको शेप वाले के ऊपर कंट्रोल की दबाकर इसे क्लिक कर देना है। इससे हमारी सिलेक्शन तैयार हो जाएगी और सिलेक्शन तैयार होने के बाद आपको कंट्रोल एक्स दबाकर इसे कट कर लेना है और आपको कंट्रोल एक्स दबाने के बाद इसके ऊपर एक न्यू लेयर ऐड कर देनी है और इसमें आपको कंट्रोल बी दबाकर इसे पेस्ट कर देना है और हमारा डिज़ाइन इसमें पेस्ट हो जाएगा। ये देखिए इसकी स्लाइस क्रिएट हो चुकी है। तो इस स्लाइस को मैं नेम दे देता हूँ टॉप वन। तो इसी तरह से मैं सेकंड स्लाइस भी तैयार कर लेता हूँ। तो फिर से मैं pine वाली लेयर को सिलेक्ट करूँगा और मैं इसमें से पेन टूल को सिलेक्ट कर लूँगा और पेन टूल को सिलेक्ट करने के बाद मैं इसकी भी सिलेक्शन तैयार कर लेता हूँ। तो हम इसकी थ्री स्लाइसेस क्रिएट करेंगे। तो मैं सेकंड स्लाइस को क्रिएट कर लेता हूँ। इसी तरह से आपको फिर से pine वाली स्लाइस को इसके बाद सिलेक्ट कर कर तो आपने जो शेप टू क्रिएट की थी उसके ऊपर क्लिक कर देना है। इससे हमारी सिलेक्शन तैयार हो जाएगी और आपको कंट्रोल एक्स दबाकर इसे भी कट कर लेना है और इसके बाद आपको फिर से न्यू लेयर ऐड कर कर उसमें आपको कंट्रोल बी दबाकर इसे सिंपली पेस्ट कर देना है। तो हमारी सेकंड स्लाइस भी इसमें क्रिएट हो जाएगी। तो इसे मैं नेम दे देता हूँ टॉप सेकंड। तो इसी तरह से मैं थर्ड स्लाइस भी क्रिएट कर लेता हूँ। तो मैंने तीनों स्लाइसेस क्रिएट कर लिए। तो इसके बाद मैं इन जो हमने शेप्स क्रिएट की थी इन सब शेप्स को डिलीट कर दूंगा, shape one, shape two and shape three. तो इसे मैं डिलीट कर दूंगा। तो अब हम इसके ऊपर ऑरेंज स्लाइसेस क्रिएट करेंगे। तो उसके लिए मैं लेफ्ट लेफ्ट साइड पैनल में जाऊंगा और हम इसमें अपनी ऑरेंज स्लाइस वाली इमेज इंपोर्ट कर लेंगे। तो मैं ऑरेंज स्लाइस वाली इमेज इसमें इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो मैंने इसी इमेज को इंपोर्ट कर लिया। तो इसकी भी मैं सिलेक्शन तैयार कर लेता हूँ। तो इसकी सिलेक्शन भी मैं क्विक सिलेक्शन टूल की हेल्प से तैयार कर लेता हूँ। तो क्विक सिलेक्शन टूल की हेल्प से मैंने इसकी भी सिलेक्शन तैयार कर ली है। तो इसके बाद मैं सिंपली कंट्रोल जे दबाकर इसकी भी एक कॉपी क्रिएट कर लूँगा। तो जो हमने कॉपी क्रिएट की थी उस लेयर को हम अपने प्रोजेक्ट्स में ड्रैग आउट कर लेंगे। तो इसे ड्रैग आउट करने के बाद मैं इसे नेम दे देता हूँ ऑरेंज स्लाइस वन।
तो मैं मूव टूल को सिलेक्ट करूँगा और इसे मैं नीचे ड्रैग आउट कर कर इसका साइज़ थोड़ा सा डिक्रीज़ कर लूँगा और इसे मैं अपनी फर्स्ट लेयर के ऊपर लगा दूँगा। तो हम इन तीनों बॉटम टू और टॉप टू और टॉप वन स्लाइस को अभी के लिए हाइड कर लेते हैं ताकि हमें जो कैनवस है वो अच्छे से दिखाई दे सके, जो हम इसके ऊपर इस ऑरेंज स्लाइस को लगा सके। तो मैं इसे इसके ऊपर लगा देता हूँ। तो हम यहाँ पर एक तरह का पर्सपेक्टिव वॉर्प ही यूज़ करने वाले हैं। तो मैं इसे थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ और कंट्रोल को होल्ड कर कर इसे मैं नीचे से ऊपर की तरफ कर लूँगा और इसी तरह से मैं ऊपर से इसे नीचे की तरफ कर कर इसके ऊपर लगा देता हूँ। तो आपको अपने pine apple के अकॉर्डिंग इसे एडजस्ट कर लेना है। तो मैंने कंट्रोल की को होल्ड कर कर इसे pine apple के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लिया है। तो इसी तरह से मैं इसे राइट कॉर्नर से भी सेट सेट कर देता हूँ। तो आप अपना टाइम लेकर इसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं इसे एडजस्ट कर देता हूँ। तो मैंने फर्स्ट स्लाइस को इसके ऊपर लगा दिया है। तो इसी तरह से मैं सेकंड स्लाइस के ऊपर भी इसे लगा देता हूँ। तो pine apple bottom second layer को मैं सिलेक्ट करूँगा और मूव टूल की हेल्प से इसे थोड़ा सा ऊपर की तरफ ड्रैग आउट कर लूँगा। और जो हमने ऑरेंज स्लाइस क्रिएट की थी इसे कंट्रोल जे दबाकर हम इसकी एक कॉपी क्रिएट कर लेंगे और इसे मैं सेकंड स्लाइस के ऊपर भी लगा देता हूँ। तो इसका नेम हम लिख देते हैं ऑरेंज स्लाइस टू। तो अब मैं इसे भी इसके ऊपर एडजस्ट कर कर लगा देता हूँ। तो इसी तरह से मैंने सेकंड स्लाइस को भी इसके ऊपर लगा दिया है। तो इसी तरह से मैं थर्ड स्लाइस को भी इसके ऊपर लगा देता हूँ। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए इसीलिए मैं इसे थर्ड स्लाइस को भी इसके ऊपर लगा देता हूँ। तो आप अपना टाइम लेकर इसे लगा सकते हैं। तो मैंने तीनों स्लाइसेस को भी इसके ऊपर लगा दिया है। तो आप ही अपना टाइम लेकर इसे इन तीनों pine apple के ऊपर तीनों ऑरेंज स्लाइसेस को लगा देना। तो इसके बाद मैं इन सभी लेयर्स को सिलेक्ट करूँगा, टॉप वन वाली और pine apple तक लेयर को सिलेक्ट करूँगा। कंट्रोल शिफ्ट की को होल्ड कर कर मैं इसका एक ग्रुप क्रिएट कर दूंगा। तो उसके लिए कंट्रोल जी की का आपको यूज़ कर लेना है। तो मैं इसे नेम दे देता हूँ pine apple. और इसके बाद आपको सभी लेयर्स को सिलेक्ट करना है और इसका साइज़ थोड़ा सा आपको डिक्रीज़ कर लेना है। तो मैं मूव टूल को सिलेक्ट करूँगा और इसका साइज़ मैं थोड़ा सा डिक्रीज़ कर लूँगा। तो इसका साइज़ डिक्रीज़ कर लिया है। तो इसके बाद आपको इसे थोड़ा सा लिटिल बिट एडजस्ट कर देना है, जैसे कि रोटेट लेफ़्ट साइड और राइट साइड आपकी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग इसे एडजस्ट कर लेना है। तो मैं इसे एडजस्ट कर लेता हूँ। तो फर्स्ट में मैं टॉप लेयर को सिलेक्ट कर कर इसे रोटेट कर दूँगा। आप अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग इसे रोटेट कर सकते हैं। तो मैं इन सभी लेयर्स को रोटेट कर लेता हूँ। तो इसे थोड़ा सा रोटेट करने के बाद अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग तो आपको इसके ऊपर अभी स्प्लैशेस ऐड कर देनी। तो मैं वाटर स्प्लैशेस इसके ऊपर ऐड कर दूंगा। तो वाटर स्प्लैशेस के हम डिफरेंट डिफरेंट ब्रशेस क्रिएट करेंगे। तो उसके लिए मैं इसमें से वाटर स्प्लैश वाली इमेज को इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो फाइल्स पर जाके आपको ओपन पर क्लिक करना है और आपको वाटर स्प्लैश वाली इमेज में इसमें इसको इंपोर्ट कर लेना है। तो इसी इमेज को इंपोर्ट करने के बाद आपको इन वाटर स्प्लैशेस के ब्रशेस क्रिएट कर लेने हैं। तो उसके लिए मैं लेफ्ट साइड पैनल में से क्विक सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करूंगा और इस स्प्लैश का मैं सिलेक्शन तैयार कर लूँगा। तो इसके लिए मैं क्विक सिलेक्शन टूल का यूज़ करने वाला हूँ। आप की प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग आप जिस भी टूल की हेल्प से सिलेक्शन तैयार करना चाहते हैं आप उससे सिलेक्शन तैयार कर सकते हैं। तो इसके बाद मैं कंट्रोल जे दबाकर इसकी एक कॉपी क्रिएट कर लूँगा। तो सिलेक्शन तैयार करने के बाद मैंने इसकी कंट्रोल जे दबाकर एक कॉपी क्रिएट कर ली है। तो अब हम इसका ब्रश क्रिएट करेंगे। तो जो हमारी मेन इमेज थी वाटर स्प्लैश वाली उसे मैं हाइड कर लूँगा। तो अब हम इसका ब्रश क्रिएट कर लेंगे। तो इसके लिए मैं टॉप पैनल पर जाऊंगा और एडिट पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर डिफाइन में जाकर ब्रश को सिलेक्ट कर लूँगा। तो इससे हमारा एक ब्रश क्रिएट हो जाएगा। तो हमारा फर्स्ट ब्रश क्रिएट हो चुका है। तो इसी तरह से हम सेकंड भी ब्रश भी क्रिएट कर लेते हैं। तो इस लेयर को मैं हाइड कर देता हूँ। अपनी मेन लेयर को मैंने अनहाइड कर लिया है। तो इसी तरह से मैं सेकंड ब्रश भी क्रिएट कर लूँगा।
तो मैंने इसमें टू ब्रश क्रिएट कर ली है। तो आप अपनी प्रेफरेंस अकॉर्डिंग अगर आप टू ब्रश या थ्री ब्रश ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो मैं इसमें टू स्प्लैशेस ब्रश ही यूज़ करने वाला हूँ। तो इसके बाद मैं अपने मेन प्रोजेक्ट में जाऊँगा और इसके ऊपर मैं अब वाटर स्प्लैशेस ऐड कर दूँगा। तो इसके लिए हम एक बैकग्राउंड लेयर को सिलेक्ट करेंगे और इसके ऊपर हम एक ब्लैंक लेयर ऐड कर देंगे। तो आपको न्यू लेयर इसके ऊपर ऐड कर लेनी है और आपको इसके बाद ब्रश टूल को सिलेक्ट करना है और आपने जो ब्रश क्रिएट किए थे उसे सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं अपना फर्स्ट ब्रश को सिलेक्ट करूँगा, इससे हम अपनी वाटर स्प्लैश इसके ऊपर क्रिएट करने वाले हैं और आपको फोरग्राउंड कलर इसमें से कोई भी चूज़ कर लेना है अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग। अगर आप ग्रीन कलर यूज़ करना चाहते तो आप ग्रीन कलर भी चूज़ कर सकते हैं और मैं इसमें ग्रीन कलर चूज़ कर लेता हूँ। आप अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग जो भी कलर चूज़ करना चाहते हैं उसे चूज़ कर लेना। तो मैं इसके ऊपर वाटर स्प्लैशेस ऐड कर देता हूँ। तो आपको सिंपली डैब कर देना है जहाँ यहाँ पर भी आप अपनी इस स्प्लैश को चाहते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसे रोटेट कर लेता हूँ ब्रश को। आपको सिंपली डैब करना है आप जहाँ यहाँ पर भी स्प्लैशेस चाहते हैं। तो मैं अब सेकंड ब्रश को सेलेक्ट कर लूँगा। तो इसी तरह से मैं सेकंड ब्रश को सिलेक्ट कर कर उसकी भी स्प्लैश इसमें एक ऐड कर दूँगा। तो मैं सिंपली डैब करूँगा। आपको जहाँ पर भी वाटर स्प्लैश चाहिए आप वहाँ पर सिंपली डैब कर देना। ये देखिए मैंने अब इसके ऊपर वाटर स्प्लैशेस ऐड कर दी हैं। अब इसकी लुक रियलिस्टिक लग रही है। तो अब मैं इसके ऊपर बैकग्राउंड में ग्रेडियंट ऐड कर दूंगा। उसके लिए मैं बैकग्राउंड लेयर को सिलेक्ट कर लिया है और लेफ्ट साइड पैनल में से मैं ग्रेडियंट टूल को सिलेक्ट करूंगा और इसमें हम ग्रेडियंट ऐड कर देंगे। तो टॉप पैनल पर जाना है, आपको इसका टाइप नॉर्मल से नॉइस में कर देना है। तो हम इसमें रैंडमली ग्रेडियंट ऐड करने वाले हैं। तो मैं इसकी परसेंटेज ट्वेंटी तक कर लेता हूँ और इसके बाद हम ग्रेडियंट इसके ऊपर अप्लाई करेंगे। आपको सिंपली रैंडमली पर क्लिक करना है। आपको जहाँ पर भी जो भी कलर आपको बढ़िया लगे आप उसे सिलेक्ट कर लेना। तो मैं इसमें से रैंडमली कोई कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ जो हमारे मेन इमेज से मैच करता हो। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको ओके बटन पर क्लिक कर देना है और आपको सिंपली इसके ऊपर ड्रैग आउट कर देना है। तो इससे हमारे इमेज के ऊपर ग्रेडियंट अप्लाई हो जाएगा। तो देखते हैं हमारे बैकग्राउंड में कौन सा ग्रेडियंट अप्लाई होता है। तो ये देखिए हमने इसके ऊपर ग्रेडियंट अप्लाई कर लिया है। अगर आपको ये ग्रेडियंट ना पसंद आए तो इसके ऊपर आप रैंडमली क्लिक कर कर आपको जो भी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग बढ़िया लगे आप उस ग्रेडियंट को सिलेक्ट कर लेना। मैं अभी के लिए इसी ग्रेडियंट को रहने देता हूँ। इसके बाद हम इसकी लुक थोड़ी सी और रियलिस्टिक बनाने के लिए इसके ऊपर एक कर्व एडजस्टमेंट लेयर ऐड कर देंगे। तो मैं pine apple के ऊपर एक new curve adjustment layer add कर दूंगा, जिससे हम ये होगा कि हमारे जो डिज़ाइन है उसकी लुक और ज़्यादा रियलिस्टिक हो जाएगी। तो इसमें मैं ग्रीन चैनल को सिलेक्ट करने वाला हूँ और हम इसमें ग्रीन कलर को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे। ये देखिए अब इसकी लुक कितनी रियलिस्टिक लग रही है। तो मैं इस स्लाइडर को यहाँ तक रहने देता हूँ और ये देखिए अब इसकी लुक कितनी रियलिस्टिक लग रही है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो से आपने कुछ लर्न किया तो इस वीडियो को लाइक एंड इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye.